हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माइश्टेटी फीट चैनल दोस्तों आज में टेनिस ग्रेंड इस्लेम टूर्णामेंट 2022 में कौन-कौन विजेता रहा है चारों ग्रेंड इस्लेम आस्ट्रेलियन ओपन फ्रेंच ओपन विंवल्डन ओपन एंड यूएस ओपन तो सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे कि आखिर में ये ग्रेंड इस्लेम टूर्णामेंट होता क्या है दोस्तों टेनिस में एक साल में चार बड़े टूर्णामेंट आयोजित की जाते हैं जिसे ग्रेंड इस्लेम टूर्णामेंट कहते हैं और ग्रेंड इस्लेम एक वर्स मे चारो टूनामेंट को जीतने वाले खिलाडी को Grand Islam की उपाधी दिया जाता है और यह चार बड़े टूनामेंट कौन-कौन से होते हैं दोस्तों यह होता है Australian Open, French Open Bimbledon Open, US Open जिसमें से दोस्तों जो Australian Open है 1905 से शुरुवात हुआ है French Open 1891 में शुरुवात हुआ है Bimbledon Open, 1877 में शुरुवात हुआ है US Open, 1881 में शुरुवात हुआ है लेकिन यहाँ पे Wars के सबसे पहला टूनामेंट कब आज़ित किया जाता है तो Australian Open आपको सेरियल नमबर से याद करना है Australian Open सबसे पहले आज़ित किया जाता है कब Australian Open जनवरी फरवरी माह में आज़ित किया जाता है French Open मैज जुन में and Bimbledon Open जुन जुलाई में US Open अगस सितंबर में तो यहाँ पे कोस्टन पुछा जाता है कि सबसे जादा सबसे पुराना टूनामेंट कौन है तो Bimbledon Open जो England में खिला जाता है और सबसे शुरुआत में कौन खिला जाता है Australian Open सबसे लाश्ट में कौन खिला जाता है US Open यह आपको ध्यान देना है तिन बाते and तो Australian Open Hard Code पर खिला जाता है and French Open यह आपको ध्यान देना है Australian Open और US Open दुनों Hard Code पर खिला जाता है और Bimbledon Grass Code पर और French Open खिला जाता है and दोस्त जो Australian Open है वह मेल बोर्ण मेल बोर्ण पार्क में खिला जाता है Australia में and French Open जो है इसको Ronald Garros के नाम से भी जाना जाता है यह पेरिस के इस्टेट Ronald Garros इस्टेडियम में खिला जाता है and Bimbledon Open जो है जो सबसे पुराना टेनिस की Grand Islam प्रतियोगिता है और टेनिस की सवरसेष्ट प्रतियोगिता भी माना जाता है Bimbledon Open की जो 1877 सबसे पुरानी टेनिस की Grand Islam प्रतियोगिता है यहाँ England के Land Tennis यहों क्रोकेट क्लब में London में खिला जाता है और US Open जो है वह अमेरिका के Newark के Falsing Middles Public Park के US से TA Billie Jean King National Center में खिला जाता है तो यह था दोस्तो चारो Grand Islam के बारे में Basic जानकारी जो आपकी exam में हमेशा पूछे जाते हैं अब बात करेंगे इन चारो Grand Islam टूनामेंट में 2022 में बीजेता कौन है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे पूरुस बीजेता की जिसका ट्रीक है दोस्तो R.R.N.C याद करने का ट्रीक है R.R.N.C यानि की Australian Open 2022 के बीजेता है राफेल नडाल जो Spain डेश से विलांग करते हैं एंड फ्रेंच Open 2022 के विजेता है राफेल नडाल जो Spain डेश से विलांग करते हैं एंड तिसरा है बिंबल्डन उपन 2022 के बिजेता है नुवाग जुकोविक जो सर्विया के रहने वाले हैं एंड जो था है यूर्श उपन 2022 के बिजेता कार्लोस अलकारे जो इस्पेन के रहने वाले हैं तो दोस्तो इस तरह आपने देखा RRNC RR मतलब की आस्टेरियन उपन फ्रेंच उपन दोनों के बिजेता 2022 के है रहने नडाल ठीक है एंड यंड से होगा नुवाग जुकोविक जो बिंबल्डन उपन के बिजेता है एंड सी से कार्लोस अलकारे इस्पेन के जो यूएस उपन के बिजेता है इस परका RRNC से हाप प महिला टीम में सभी गर्ण इसलेम में कौन-कौन से कौन-कौन जीती है तो आस्टेरिया इसका महिला टीम को याद करने के लिए महिला विजेता को याद करने का ट्रीक है दोस्तों A-E-A-E क्या है A-E-A-E यानि आस्टेरिया उपन की विजेता 2022 की है एसले बार्टी जो आस आर्षया विद्टेथ से याद कर सकते हैं तो दोस्तो यह था आपका एक छोटा से वीडियो जो वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए 2022 की विजेता ट्रिक के साथ आई होप कि दोस्तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा अब आप इसको कभी नहीं बूलेंगे तो दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताईए और जादे जादे सेयर कीजिए दोस्तो और मैं 2021 की विजेता को भी बताऊंगी जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है नेक्ट वीडियो में तो दोस्तो फर्स वार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए बिल आइकन को फ्रेस कर लेजिए जिसे न्यू वीडियो को आपडिट आप तक पहुछता रहेगा तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जाएंगे